Hello, welcome back to our channel AK BUZZ। मेरा नाम है अरसलान खान और आप लोग देख रहे हैं Munshi Ji Rapat Likh Lo।
Munshi Ji Rapat Likh Lo।
Munshi Ji Rapat Likh Lo है हमारा वो सेगमेंट जहां हम डिस्कस करते हैं या रिव्यू करते हैं किसी प्रोजेक्ट को, आ, लेकिन शॉर्ट में। आ, लेकिन अगर आप डिटेल में हमारे किसी फिल्म का रिव्यू देखना है तो आप हमारा डिटेल रिव्यू वाला सेगमेंट जाके देख सकते हैं। आ, और आज हम जिस फिल्म की रपट लिख रहे हैं या जिस फिल्म पर रिव्यू कर रहे हैं वो है ईद उल अज़हा पर रिलीज़ होने वाली फिल्म abhi। इस फिल्म के राइटर हैं Shoaib Rabbani और इसको डायरेक्ट किया है आ, Asad Mumtaz ने। इस फिल्म के कास्ट में शामिल हैं Goher Mumtaz, Kubra Khan, Mehmood Aslam, Usman Peerzada, Hina Khwaja Bayat, Saleem Sheikh, Hareem Farooq, Shahzad Nawaz, Adnan Shah Tipu and various other.
यह हमारी माँ है।
इस फिल्म की कहानी हमज़ा की है जिसका ताल्लुक कश्मीर से है और वो एक एस्पायरिंग म्यूजिशियन है। आ, उसका आ, उसकी मुलाकात होती है ज़ारा से, आ, जो कि एक पॉलिटिशियन की बेटी हैं और वो उसको लाहौर लेके आती हैं। ओवरऑल इस जर्नी से रिलेटेड आप मज़ीद जानना चाहते हैं तो आप हमारा डिटेल रिव्यू देख सकते हैं। वहाँ पे हमने इसकी कहानी को खुलकर डिस्कस किया हुआ है और यहाँ पर हम इसके छोटे छोटे जो है या स्पॉइलर फ्री रिव्यू हम करेंगे
की जान।
और रिव्यू का सिलसिला अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो डिपार्टमेंट हम इस फिल्म में डिस्कस करने वाले हैं वो है इस फिल्म की story, screenplay, dialogue and characters. Film की कहानी जैसे मैंने डिस्कस की कि एक कश्मीरी लड़के की है, आ, लेकिन फिल्म की कहानी आ, बहुत कुछ कहना चाहती है और बहुत सारे मिक्स मैसेजेस हैं जो इस फिल्म की कहानी से रिलेटेड हैं। इस फिल्म की कहानी एक म्यूजिशियन की स्ट्रगल पर भी है, इस फिल्म की कहानी इंडिया वर्सेस पाकिस्तान पर भी है, इस फिल्म की कहानी टेररिस्ट किड्स की भी है जो कि एजुकेशन के लिए सफ़र कर रहा है। इस फिल्म की कहानी आ, जो है एक दोस्ती पर भी मबनी है। इस फिल्म की कहानी आप नेम एनीथिंग, इस फिल्म की कहानी सब चीज़ों पर मबनी है। इस फिल्म में ये भी फैक्टर शामिल है कि एक अमीर घर की लड़की और गरीब घर का लड़का। सो इतने ज़्यादा मिक्स मैसेजेस हैं कि आप परेशान हो जाते हैं कि आप एग्जैक्टली देख क्या रहे हैं। आ, जब इतने ज़्यादा मिक्स मैसेजेस हैं आप फिल्म के जॉनरा को लेके भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि वेदर it's a drama और अ लव स्टोरी और a patriotic movie, comedy movie, the lots of messages आपको समझ नहीं आती। सो, कहानी इस फिल्म की सबसे वीकेस्ट पार्ट है। आ, आप इतने ज़्यादा सुन चुके हैं कहानियाँ मेरे मुंह से, तो आप ये भी नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं एग्जैक्टली हम किस कहानी की बात कर रहे हैं। सो कंफ्यूज कहानी थी इस फिल्म की। सो कहानी इस फिल्म की काफ़ी वीक थी। स्क्रीन प्ले की जहाँ बात करते हैं तो ढाई घंटे की तकरीबन ये फिल्म है और ढाई घंटे इतनी ज़्यादा फिल्म है आजकल, मतलब आजकल की फ़िल्मों के एतबार से, जो कि जब हमारा अटेंशन स्पैन बहुत छोटा है, सो उस हवाले से अगर देखें तो ढाई घंटे काफ़ी बड़े होते हैं। उस ढाई घंटे में आपका सबसे बड़ा टास्क होता है अपनी ऑडियंस को या आपके जो व्यूवर्स हैं उन्हें मुसलसल ग्रिप रखना। सो, आपकी कहानी में इतना दम भी नहीं था कि वो उसको मुसलसल ग्रिप कर सके। चूँकि वेरियस टॉपिक्स पे आप प्रीची हो के डिस्कस डिस्कशन कर रहे हैं, सो आप एक टॉपिक से निकलते हैं, दूसरे में जाते हैं, दूसरे निकलते हैं, तीसरे में जाते हैं, तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट कि आप मुसलसल इस फिल्म में कनेक्टेड रहें। सो स्क्रीन पे भी इस फिल्म का काफ़ी वीक था। डायलॉग्स में भी हमें ऐसे कोई मेहनत नज़र नहीं आई, सो डायलॉग भी वीक ही थे। करेक्टर्स की जहाँ बात करें, कोई एक ऐसा करेक्टर नहीं था कि जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो या रेलेवेंट हो या ऐसा हो कि जिससे आप रिलेट कर सकें। सो रिलेटेबल करेक्टर्स भी नहीं थे। सो करेक्टर्स भी इस फिल्म के काफ़ी वीक थे। सो ओवरऑल राइटिंग का डिपार्टमेंट uh, जिसके ज़िम्मेदार Shoaib Rabbani थे, uh, उनकी हमें uh, बहुत ज़्यादा एक्सीलेंस या आर्टिस्टिक अप्रोच हमें इस फिल्म की कहानी में नज़र नहीं आई।
वैसे I really think कि तुम्हें लाहौर आना चाहिए। अगर तुम ना आए तो तुम्हारा चांस तो गया।
अब हम बात करते हैं फिल्म की एक्टिंग के हवाले से। इस फिल्म में बहुत बड़े बड़े नाम हैं, Usman Peerzada, Kubra Khan, Mehmood Aslam, लेकिन कहीं पे भी किसी भी सीन में हमें इनकी जो एक ट्रू एलिमेंट है एक्टिंग का वो हमें नज़र नहीं आया। आ, या हमें करेक्टर्स जो वो प्ले कर रहे थे उनकी एक्टिंग के थ्रू हमें उन करेक्टर की डेप्थ समझ नहीं आई। आ, बहुत ज़्यादा हम फेल हुए आ, उनसे कनेक्ट करने में। सो एक्टिंग इतनी ज़्यादा कन्विंसिंग नहीं थी किसी भी एक्टर की इस फिल्म में। जहाँ हम बात करते हैं मेन प्रोटैगनिस्ट की, he was more focus on his styling rather than acting. So acting हमें कुछ ज़्यादा इम्प्रेस नहीं कर पाई goher Mumtaz की। सो एक्टिंग इस फिल्म की काफ़ी वीक थी।
तू चाहे तो ले ले वापस मेरी सांसों का उधार।
चल हाथ पकड़।
अब हम बात करते हैं म्यूज़िक की, क्योंकि ये फिल्म एक म्यूज़िकल मूवी है, इसमें बहुत सारे गाने हैं। जिस फिल्म का इस फिल्म का म्यूज़िक दिया है goher Mumtaz ने, लेकिन एक भी गाना ऐसा नहीं था कि जो आप सिनेमा घर से निकलते हुए अपने साथ लेके आए, या कोई भी एक आ, गाना ऐसा गाना नहीं था जिसने फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाया हो। किसी भी म्यूज़िकल फिल्म की का म्यूज़िकल फिल्म के गाने आ, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाने में। आ, मैं एक ज़रूर इधर एडिशन करना चाहूँगा, एक बहुत अहम ऑब्जेक्टिव रखा गया इस फिल्म में कि फिर जो हमारे हीरो हैं उसके फादर चाहते हैं कि वो आज़ादी के लिए गाना बनाएं। वो आज़ादी का गाना हमें फिल्म के बिल्कुल एंड में आके सुनाया जाता है और जब तक बिल्कुल जब क्रेडिट्स चल रहे होते हैं वो गाना साथ चल रहा होता है। सो कहीं ना कहीं हम उस ऑब्जेक्टिव से भी हट जाते हैं। सो म्यूज़िक बनाते हुए म्यूज़िक जो भी गाने थे उनको हरगिज़ जहन में ये नहीं रखा गया कि उनकी सिचुएशन कहानी में कहाँ क्रिएट होती है, एंड सेकेंडली उनको कहानी से किस तरह किरदारों के साथ लिंक किया जाए। सो म्यूज़िक वाइज भी ये फिल्म काफ़ी वीक थी। सो म्यूज़िक भी इतना इम्प्रेसिव नहीं था इस फिल्म का।
परिंदे को पिंजरे में कैद करके रखोगे तो वो उड़ना कैसे सीखेगा?
अब हम बात करते हैं फिल्म की प्रोडक्शन के हवाले से। प्रोडक्शन के कुछ डिपार्टमेंट्स थे जहाँ पे ये मूवी काफ़ी बेहतर थी। आ, हम बात करेंगे सिनेमेटोग्राफी की। मूवी को काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे शूट किया गया आ, और काफ़ी अच्छे तरीके से शूट किया गया। फिल्म के फ्रेम्स बहुत अच्छे थे। आ, फिल्म के कैमरा वर्क काफ़ी बेहतर था। आ, जिस तरह का आज आ, कल की फिल्में हम देखें तो उनसे मुकाबला करने वाला कैमरा वर्क था। सो कैमरा वर्क इस फिल्म का अच्छा है। अगर हम स्टाइलिंग की बात करें तो स्टाइलिंग भी काफ़ी अच्छी थी। स्टाइलिंग काफ़ी हीरो हीरोइन को मद्देनज़र रख के की गई, या जो भी इवन सपोर्टिंग कास्ट की भी अगर हम बात करें तो कपड़ों का वो डिपार्टमेंट वाहिद डिपार्टमेंट था जहाँ पे खुलकर पैसा लगाया गया और हर एक को बड़े करेक्टर स्पेसिफिक तो नहीं कहूँगा मैं, लेकिन स्क्रीन अप्रोप्रिएट कपड़े ज़रूर पहनाए गए जो स्क्रीन पर देखते हुए अच्छे नज़र आते हैं। आ, और इसके अलावा जहाँ मैंने सिनेमेटोग्राफी में एक और पॉइंट को डिस्कस करना भूल गया कि उनके जो कैमरा एंगल्स थे आ, उनमें एक सिनेमैटिक फील भी थी, लेकिन जब स्टोरी नहीं थी तो उस सिनेमैटिक फील को लेके क्या करना है। आ, बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं डबिंग वगैरह या टेक्निक टेक्निकल जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं वहाँ ये फिल्म काफ़ी बेहतर है। प्रोडक्शन वाइज इस फिल्म को देख के आपको ज़रूर एहसास होगा कि इस फिल्म में काफ़ी पैसे लगे हुए हैं। आ, आपको कास्ट में भी आ, कोई कमी नज़र नहीं आती, आपको लोकेशंस में कोई कमी नज़र नहीं आती, आपको कॉस्ट्यूम्स में कोई नज़र कमी नज़र नहीं आती। सो ओवरऑल प्रोडक्शन वाइज ये फिल्म काफ़ी बेहतर थी।
ये मेरा घर है।
हम सब इस मुल्क में अहम क्यों नहीं है?
अब हम बात करते हैं फिल्म की डायरेक्शन के हवाले से। डायरेक्शन का कोई विजन हमें, डायरेक्टर का जो अपना एक विजन होता है इस फिल्म को लेके, वो हमें नज़र नहीं आया। आ, हमें समझ नहीं आया कि डायरेक्टर कहना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा मिक्स मैसेजेस हैं, किसी एक मैसेज मैसेज पे प्रॉपर टाइम इन्वेस्ट किया हुआ हमें नज़र नहीं आया। और आ, अच्छी एक्टिंग निकलवाना एक डायरेक्टर के का सबसे पहला टास्क होता है। चूँकि मैंने जैसे एक्टिंग के डिपार्टमेंट में डिस्कस किया कि कहीं पे भी एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिंग किसी भी एक्टर की नज़र नहीं आई, तो डायरेक्टर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को प्रॉपरली सर अंजाम नहीं दे पाए। एंड uh, अगर हम ओवरऑल फिल्म के कंसेप्ट की बात करें तो फिल्म का कंसेप्ट बहुत आउटडेटेड था। uh, बहुत ज़्यादा फिल्म में uh, आपको एडिटिंग के इश्यूज़ नज़र आएंगे, uh, आपको बहुत ज़्यादा एक्टिंग के इश्यूज़ नज़र आएंगे। Film is full of inconsistencies. आप कोई भी डिपार्टमेंट उठाते हैं आपको उसमें प्रॉब्लम नज़र आती है अपार्ट फ्रॉम प्रोडक्शन। तो इन सभी चीज़ों का, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि जो फिल्म की शिप होती है उसका जो कैप्टन होता है वो डायरेक्टर होता है। सो डायरेक्टर के हाथ में होता है कि वो फिल्म को डुबोए या फिल्म को अपनी मंजिल तक पहुंचाए। तो समहाउ मुझे इस फिल्म में ऐसा नज़र आया कि डायरेक्टर ने फिल्म को डुबोया ही है। आ, हम फिल्म जब देखने गए तो हमने लाइव एक्सपीरियंस किया, एटलीस्ट ट्वेंटी टू थर्टी पर्सन ऐसे थे जो फिल्म के दरमियान में उठ के चले गए, लिटरली उठ के चले गए। और ये एक ऐसा मौका था, ईद का मौका ऐसा मौका होता है जहाँ पे मोस्टली लोग फिल्म देखने आते हैं। इस चीज़ को हमने एक्सपीरियंस किया ईद उल फितर पे, जब सिर्फ एक फ़िल्म रिलीज़ हुई तो बेशुमार आवाम ने देखी। तो ऐसे आवाम जो कि अब आजकल जो कि फ़िल्म अफोर्ड करना एक बहुत बड़ी लग्जरी है, जो एक दफ़ा इस तरह की फ़िल्म देखने आएगी और वो डर के मारे आगे सोचेगी दस दफ़ा किसी भी pakistani film को देखने आ, के हवाले से कि वेदर उसे देखनी है कि नहीं देखनी, आ, उसे पैसे ज़ाया करने हैं कि नहीं करने। सो आ, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ईद पर ऐसी फ़िल्में बनाना, आ, बल्कि आप ईद पर ऐसी फ़िल्म बना के एक बेंच मार्क भी सेट कर सकते हैं कि आपने ऑडियंस जो कि अच्छी फिल्म देख के जाएगी वो दोबारा फिल्म देखने ज़रूर आएगी, आ, उसका थोड़ा ट्रस्ट बिल्ट अप होगा पाकिस्तानी फ़िल्मों को लेके। ऐसा कोई हमें इस फिल्म में नज़र नहीं आया ऑब्जेक्टिव फिल्म के मेकर्स का कि वो अपनी ऑडियंस को रिटेन करना भी चाहते हैं कि नहीं। सो, ये था ओवरऑल हमारा अभी से रिलेटेड रिव्यू। आई होप आपको पसंद आया होगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video and अल्लाह हाफ़िज़।
Munshi Ji Rapat Likh Lo.